हेलो फ्रेंड्स आजें तमारी साथे शेर करी असल काठ्य वड़ी स्वाद साथे ठोकडी ना शाकनी रेसिपी तो आज शाकनी आपड़े प्रेशर कुकर मात यार कर सू जेमा तमारे ना तो वेलन चला हूँ पड़ से के ना पची लोटना गाठा पड़ से आने पहली ज्वार मात अमारी एकदम सौफ्ट आने स्पॉंजी टोकडी साथे शाक 100% धाबा स्टाइल बन से तो एकदम नवी रिते टोकडी नू शाक बनानू शरू करिये लाखेली रेसिपी वीडियो साथे जोवा माटे गूगल प्ले स्टोर माथी डाउनलोड करोड नेहास कुकबुक एप साथे मारी चनलने सब्सक्राइब करी बेल आइकोन ने जरूर्थी दपावो नवा रेसिपी वीडियो साथी पेला जोवा माटे एकदम धाबा स्टाइल टोकडी ना शाक माटे साथी पेला टोकडी बनावा में या एक वाटकी जितलो चणानो लोटली देलो छे तो माट माटे घर मा रहेली कोई पन एक वाटकी सेट करीलियो अने ते वाटकी प्रमाणे तमारे एक वाटकी जितलो चणानो लोटले वानो छे तो अवे जे वाटकी थी चणानो लोट ली देलो छे, ते वाटकी ना माप्रमाणे में एक वाटकी जिटलू पाणी ली देलो छे साथे में यह एक वाटकी जिटली 6 लिदेली छे, तो डोगडी बनावती वक्ते थोड़ी 6 एट करवा थी, ते स्वादमा एकदम टेस्टी लागे छे, तोचे एने एकदम सैलू माप एक वाटकी चड़ाना लोड साथे, अपड़े एक वाटकी जिटलू पाणी, अने एक वा साथे एक चमचेटलू लाल मर्चू पावडर, अने एक चमचेटलू धाना जीरू पावडर एट करी देए, तो डोगडी बनावती वक्ते थोड़ा मसाला एट करवा थी, थेकदम टेस्टी बने छे, अने हवे बद्धी जवस्सुने ग्राइंड करी लाइए, तो बद्ध बेटर मां खोई पन जातना गाठा ना थी, तो हवे तैयार साइला बेटर ने मिक्सिंग बावल मां एट करी देए, तो ये तैयार साइला बेटर ने अपड़े हला आनी जंचेट वगर, तेमाती एक दम फटा फट टोकडी बनाव माटे, में ये कूकर मां बेथी त्रोणक अबजेटलू पाणी एट करी ने तेने गरम करीली देलू छे, अवे सेंटर मा आरितनों काठो राकी देए, आने तेनियू पर ढोकडी ना बेटर वाला बावल ने राकी देए, आने अवे प्रेशर कूक थती वक्ते बेटर मा पाणी ना जाए, तेना माटे तेनियू पर आरितनी कोई पनेक डीश ने राखी देए, आने अवे कूकर नों ढाकन बंद करी ने मीडियम टू हाई गेस नी फ्लेम पर पाँच विसल करी लए, ते आवली डोकडी प्रेशर कूकर मा रेडी थाय छे, यह आपने बेटर ने मीडियम टू हाई गेस नी फ्लेम पर अच और बेटर उपर राखे ली डीश ने लए लए लए, अने बेटर ने जोई ए तो तामें जोई शको छो के बेटर साइड़ मा थी एकदम सारे ते कूक थेने तेनी सपाटी छोड़ी दिदेली छे, तो हो यह तेने प्रेशर कूकर मा थी काईडी लए, अने हवे कर्मा गरम बेटर ने आर इतना वेलाण के पची कोई पन चमचानी मद थी, एकज रैरेक्षन मा फक्त एक थी बे मिनिट माटे हलावी लए, तो शर्वात बावड बेटर मा थोड़ा गाठा देखा से, पन ते थोड़ी जवार मा वई जसे, तो लगभग एक थी बे मिनिट जोऊ बेटर ने आर इतना उखाली न जोई तो बेटर सार इतना उखली जाए छे, मिन्स अपड़ू बेटर जरापन काचू ना थी, तो लगभग ए तेने पाथरवा, मैं ये नानी साजनी डीश लिदेली छे, तेमा थोड़ू तेल एड़ करी ने डीश ने सार इतना ग्रीस करी अनि हवे तेमा बेटर ने एड़ करी देए, अनि चमचानी मद थी बेटर ने सार इतना इतना उखली लागतू होई, तो बेटर ने पैंड मा एड़ करी ने थोड़ी वार हलावी देजो, बेटर वाधी पाणी एब्जोब थेने तमारी ढोकडी परफेक्ट थाई जाश अनि अवे आपणी ढोकडी ने जोईए, तो ढोकडी नो मिक्षर एकदम सारे ते ठंडू थेने सेट थेग्यो छे, तवे चारी नी मद थी तेना स्क्वेर पीस करी लाईए, थमे ढोकडी ना पीस करीली देला छे, तवे थानी मद थी तेने डी मोल्ट करी लाईए, अनि ए पात्थी छान नंग जटली लसनी कड़िली देली ज़े, अर्थी जम ज़ेलू जीरू, सदे जर्टीनो कलार एकदम सरसावे, तेना माटे एक चम ज़ेलू कश्मीरी लाल मर्चू पावडर, अने लसन एकदम सारेते क्रश्थे जाए, तेना माटे एक मीन ज़ेटलू मीठ वय वगहर करवा त्रोण मोटी चमझेटलू थेल एड़ करी दैये अवे गरम तेल मा अड़दी जमझेटली राई ताबली राई एकदम सारी ते ककडी गय छे अवे अड़दी जमझेटलू जीरू एक पिन जेटली हिंग पाथी चा लिमडाना पान अने बे सुकालाल मर्चा तैयार करेली गाठेवली स्ट्राईल लसन नी चटनी ने एड़ करीने धीमा गयास पर सारी ते साथ री लए जैती लसन नो काच्यों स्वाद वयो जाए तो आ चटनी मा अपने लाल मर्चू पावडर एड़ करेलू छे एले तेने साथ अर्थी वक्ते आपने गेजनी फिल एले हा तैयारे थोड़ू ओच्यों एड़ करू साथ एक चमजेल्लू धाना जीरू पावडर एड़ करीने मसालाने तेल मा सार रिते साथ ड़ी लए तो मसालाने आरीतना तेल मा साथ ड़वा थी शाकनो कलर अने स्वाद एकदम सरस आवे छे अने आवे शाकनी ग्रेवी नो रसो करवा माटे 3-4 कप एटलेके एक कप थी थोड़ू ओचु पाणी आड़ करी दईये अने आवे तेमा स्वात प्रावने मीठु आड़ करी दईये अने तेने सार रिते मिक्स करी लईये अने हवे पाणी माँ एक बॉय लावा दईये तो लगबग एक मिनिट माज आपड़ू पाणी सार रिते उकड़वा लाईगू छे तो अवे गेसनी फ्लेम एकदम लो करी दईये अने वगहारनो टेम्परेचर थोड़ू डाउन करी दईये घाणगे आपड़ तेमा 6 एट करवानी छे तो लगबग एक थी बे मिनिट जयो थाईग्यो छे अने वगहार पहला करता थोड़ो थन्डो थाईग्यो छे तो अवे मैं या एक वाट की जेटली 6 ली देली छे तेने एट करी ने मिक्षर ने आहर इतना सत्त थालावता जैये 6 एट करता पहला आपणे गेसनी फ्लेम बंद करी देवानी छे जेती वगहारनो टेम्परेचर डाउन थाई अने आपणी 6 जरापण फाटे नही साथे 6 एट करी रापची आपणे वगहार मा तेने थोड़ी वार सत्त थालावतार है वानू छे जेती ते जरापण फाटे नहीं अने एकदम सारी ते कोक थाई जाई साथे 6 एट करी रापची आपणे थोड़ी वार गेसी फ्लेम मीडियम टू लोज राखवानी छे जरापण हाई नथी राखवानी तो लगबग 2 मिनेट जेव थाई ग्यू छे अने आपणू 6 नू मिक्षर पहला करता थोड़ू गरम थे ने आरितनो उकडवा लाईगो छे साथे आपणी चास चरापण फाटी ना थी तवे आसमे तेमा ढोकडी ना पीस ने एट करी देए अने आवे रसाने थिकने सापवा माटे एक थी बे नंग जेटला पीस ने आरितना हाथे थी मैश करी ने एट करी देए अने आवे बद्दीज वस्तुने मिक्स करी लईए अने आवे ठाकण डाकी ने धीमा गैस पर शाकने पाथी 7 मिनिट माटे कूक करी लईए चेथी ठोकडी रसाने एकदम सारीते एब्जॉब करी लिए तो लगबग पाथी 6 मिनिट जेऊ थाई क्योछे हवे ठाकणने खोली लईए तो दामें जोई शेको चो के ठोकडी एकदम सारीते रसाने एब्जॉब करी लिए देलो छे तो हवे तेमां 8 चम चेटलो गरम मसाला पावडर, 1 चम चेटली कसूरी मेथी ने आतेती क्रश करीने एड करी दईये तो शाक माँ थोड़ी कसूरी मेथी एड करवाथी थेकदम टेस्टी लागे छे साथे थोड़ा कोथ मीना पान एटकरी ने बद्धीज वस्तुने मिक्स करी लगिये अनि हवे शाक ने भे मिनिट महटे उकडवा देए तो भे मिनिट थाई ने अपड़ू शाक तयार थेग्यो छे तो गेस नी फ्लेम बंद करी देए तो एक दम धाबास टाईल टोकडीनों शाक तयार थेऊ छे शाक नो रसो थेक करवा माटे अपणे थोड़ी टोकडीने मैश करीने एहट करेली छे साथे आपड़ू शाक थंडू थासे तेम तेनो रसो थिक थतो जासे तो ए गर्मा गरम शाक ने सौक करी लगिये तो आपड़ू एक दम नवी रिते प्रेशर कूकर माँ ठोकडीनों शाक तयार थेऊ छे एक वारते ने आहरीते चोकस्ती ट्राई कर जो जो दमने मारी आजनी रेसिपी गमी होई तो मने कमेंट सेक्षेन माँ जरूर थीके जो साथे मारा वीडियो ने लाइक और फ्रेंड्स और फेमेली माँ शायर कर जो तो फरी मड़ी एक नवी रेसिपी साथ है